अब हम ये देखते हैं इसी को थोड़ा आगे कि इस जनसंख्या परिवर्तन का क्या प्रभाव पड़ता है। तो जनसंख्या परिवर्तन में जो प्रभाव होते हैं उसको हम देखते हैं कि जो जनसंख्या वृद्धि होती है और आर्थिक विकास, किसी भी स्थान में जनसंख्या में बढ़ोतरी हो रही है तो वहाँ पर आर्थिक विकास जो है वो नहीं के बराबर या उसका स्तर जो है वो बहुत निम्न होगा। या हम ये कहें कि जनसंख्या वृद्धि और आर्थिक विकास दोनों में एक ऋणात्मक संबंध जो है वो पाया जाता है, क्योंकि विकास की उस अवस्था को वो पार कर ही नहीं पाएगा ना। भाई जनसंख्या में वृद्धि हो रही है, जनसंख्या वृद्धि एक समस्या के रूप में आ रही है, क्यों? क्योंकि उससे लगातार संसाधनों पर दबाव पड़ रहा है। जितनी मात्रा में हमारे पास भूमि तो सीमित ही है, भूमि आवश्यक है कृषि के लिए, उद्योग के लिए, आपके आवास के लिए, तो ये संसाधन तो सीमित है भूमि, लेकिन लगातार उस पर दबाव जो है वो बढ़ता जा रहा है जनसंख्या का। सबको चाहिए कृषि के लिए भूमि चाहिए, आवास बनाने के लिए भूमि चाहिए और उद्योग को स्थापित करने के लिए भूमि चाहिए। तो जितने भी संसाधन हैं उन पर दबाव पड़ता है। उन संसाधनों में एक और महत्वपूर्ण संसाधन की जब हम बात करें, जैसे हमारा जल संसाधन है। हम सबको पता है कि जल संसाधन भी है तो अपार है ना, अथाह है जल, लेकिन जब हम उपयोग के लायक या पीने लायक जल की बात करते हैं तो ये बहुत ही सीमित मात्रा में है। और इसीलिए कहा जाता है, हमेशा अभी ये मैसेज दिया जा रहा है, वर्तमान की हम बात करें, सेव वाटर सेव वाटर, पानी बचाओ, है ना। तो जल संसाधन भी जो है वो हमारे आ, समाज में, हमारे विश्व में, पृथ्वी पर जो है वो सीमित मात्रा में है। और इस इन दोनों संसाधनों के अलावा भी हम बात करेंगे तो हम जितने भी चाहे खनिज संसाधन, ऊर्जा संसाधन, किसी भी संसाधन की बात कर लें तो ये हमारे पास एक सीमित मात्रा में है। तो हम देखते हैं कि जैसे जैसे किसी समाज या राष्ट्र में जनसंख्या में लगातार वृद्धि दर्ज की जाएगी और वो उन संसाधनों पर दबाव बनाएगी, संसाधनों पर बहुत अधिक जो है वो दबाव पड़ेगा, संसाधनों पर दबाव पड़ेगा और जिससे भूखमरी, गरीबी और इसके साथ ही साथ चूँकि हम आ, सबका पेट तो पाल नहीं पा रहे हैं, सबकी भूख शांत नहीं कर पा रहे हैं, तो जब भूख ही नहीं शांत कर पा रहे हैं तो और दूसरे सुख सुविधाओं या जीवन स्तर की हम खाक बात करेंगे। तो इसीलिए संसाधनों पर दबाव और उन संसाधनों पर दबाव का जो नतीजा है वो आपके भूखमरी, गरीबी और निम्न जीवन स्तर के रूप में देखने को आएगा। उसके बाद इन सब का परिणाम इन सबके परिणाम से फिर बीमारी, महामारी, हम पुराने समय की बात देखिए, अभी तो हमने चिकित्सा या स्वास्थ्य सेवाओं पर बहुत अधिक अपनी पकड़ जमा ली है। हमने हर जो गंभीर बीमारियाँ हैं उनके लिए वैक्सीनेशन, टीके की खोज कर ली है। हर बीमारी का, हर गंभीर बीमारी का इलाज हम ढूंढ लिए हैं। लेकिन पहले याद कीजिए कि हैजा है, प्लेग है, है ना, ऐसी बहुत सी जो महामारियाँ थी उससे करोड़ों की तादाद में लोग जो हैं वो मारे जाते थे। और अभी भी हमने देखा, वर्तमान में भी हमने देखा, जो हम कोविड नाइन्टीन कोरोना महामारी से जो जूझे हैं, हमने तीन साल आ, उनसे आ, उससे हमारा आमना सामना हुआ और हमने देखा, आ, उसी से तो हम अंदाज़ा लगाते थे कि ये कितना गंभीर रूप ले रही है, कि मृत्यु दर किस दर से बढ़ रही है, कितने लोग मारे जा रहे हैं, उनका प्रतिशत कितना है। तो अभी भी ये इससे हमारा पीछा नहीं छूटा है इस महामारी से, क्योंकि हम लगातार जनसंख्या में वृद्धि, हमने वही बात की, और संसाधनों पर दबाव, तो कहीं ना कहीं हम पर्यावरण को, प्रकृति को नुकसान पहुंचा रहे हैं और इस रूप में ये हमारे, इस समस्या के रूप में ये हमारे सामने आ रहा है। एचआईवी की बात कर लें हम, एचआईवी एड्स जो है ये आप देखेंगे कि अफ्रीका के अधिकांश देश और एशिया के बहुत सारे देशों पर इसने अपनी पकड़ जमा ली है और मृत्यु दर पे इसका एक अहम रोल है कि लोगों से, लोगों में जो रोगों से लड़ने की क्षमता है वो उसको इतना कमज़ोर कर देता है और ये कमज़ोर करके ही हम ये कह सकते हैं कि लोगों में मृत्यु दर जो है वो बढ़ती जा रही है। तो ऐसी ही बहुत सी महामारियाँ, तो ठीक ही तो कहा था माल्थस ने भी कि खाद्य आपूर्ति की तुलना में जनसंख्या तेजी से बढ़ेगी और उसका रिजल्ट जो है वो आपके अकाल, महामारी और युद्ध के रूप में आएगा। तो ठीक वही स्थिति तो हम यहाँ भी देख रहे हैं। तो माल्थस ने भी सही ही कहा था। अब आ, ये देखेंगे कि बीमारी महामारी के रूप में आ, सामने आया और इसका जो रिजल्ट है, फिर भाई बीमारियाँ फैलेंगी, महामारियाँ फैलेंगी, अकाल होगा, युद्ध होगा, तो लोग तो मरेंगे ही। तो इससे क्या होगा, जनसंख्या में कमी। तो हमने यहाँ देखा ऊपरे, ऊपर के लेवल में आप देखिए जनसंख्या में तीव्र वृद्धि की हमने बात की और फिर उससे संसाधनों पर दबाव, संसाधनों पर दबाव के बाद हमने देखा कि बीमारी, महामारी, अकाल, युद्ध और उसके बाद फिर इसका जो परिणाम था वो जनसंख्या में कमी।
तो भाई, हम बात तो कर रहे हैं कि जनसंख्या में वृद्धि और आर्थिक विकास में ऋणात्मक संबंध है, लेकिन यहाँ पर ये बात और विचार करने योग्य है कि चाहे जनसंख्या में तीव्र वृद्धि और कमी, ये दोनों ही जो दशाएँ हैं वो हमारे लिए हानिकारक हैं, या हम इन दोनों ही स्थितियों में आर्थिक विकास को प्राप्त नहीं कर सकते। पहली अवस्था में हम देखते हैं कि संसाधनों पर अत्यधिक दबाव, और दूसरी जो कंडीशन है उसमें चूंकि मनुष्य जो है वो एक महत्वपूर्ण संसाधन है, तो जब जनसंख्या में कमी आएगी, हमारे पास मनुष्य संसाधन, मानव संसाधन नहीं रहेगा, तो हमारे पास प्रकृति द्वारा जो दिए गए संसाधन हैं, अन्य संसाधन हैं, उनका उपयोग करने के लिए मनुष्य ही नहीं रहेगा, तो हम विकास के किस स्तर को प्राप्त कर पाएंगे। तो दोनों ही जो दशाएं हैं वो हमारे लिए हानिकारक हैं, नुकसानदेह हैं। हम बार-बार बात करते हैं कि कोई भी चीज़ जो है वो एक लिमिट में होनी चाहिए, एक दायरे में होनी चाहिए। तो जनसंख्या भी जो है वो एक नियंत्रित जनसंख्या होनी चाहिए किसी भी देश, राष्ट्र या समाज की, और एक नियंत्रित जनसंख्या ही जो है संतुलित जनसंख्या, जिसे हम आदर्श जनसंख्या कहते हैं, ये उस राष्ट्र के विकास में बराबर अपनी सहभागिता निभा सकती है। ना तो इसकी अत्यंत वृद्धि जो है वो भी घातक है और आ, इसकी कमी भी आ, विकास में जो है वो बाधक है। तो ये दोनों ही स्थितियों में हम देखते हैं कि आदर्श जनसंख्या या ऑप्टिमम पॉपुलेशन की हम बात करते हैं वो होनी चाहिए। और शायद हम प्रैक्टिकली बात करें तो ये जो अवस्था है वो हमें कहीं भी देखने को नहीं मिलती या इसे आ, पाना थोड़ा मुश्किल काम है। तो आ, हमने ये देखा कि अधिक और कम दोनों ही जन जनसंख्या की स्थिति जो है वो विकास में बाधा उत्पन्न करती है। लेकिन हाँ, आदर्श जनसंख्या तक नहीं आ सकते, लेकिन उसकी बहुत हद तक उस स्थिति को हम प्राप्त कर सकते हैं और इसके लिए हम सभी को जागरूक होना ही होगा। और इसी इसमें देखते हैं कि जो जनसंख्या नियंत्रण के उपाय कौन-कौन से तरीके अपना सकते हैं और इन तरीकों को अपनाकर हम जनसंख्या को नियंत्रित कर सकते हैं। तो पहला है, हम परिवार नियोजन को, फैमिली प्लानिंग को अपना सकते हैं। भाई लोग, लोगों का शिक्षित होना, जागरूक होना एक आ, हम अनिवार्य आवश्यकता कह सकते हैं। और ये जब वो शिक्षित होंगे तभी अपनी फैमिली की प्लानिंग कर सकते हैं कि भाई हमारे दो बच्चे होंगे तो हम उनको, हमारे पास इनकम के इतने सोर्स हैं और इस माध्यम से हम अपने बच्चों को एक अच्छी शिक्षा और उचित परवरिश जो है वो दे पाएंगे। तो पहला तो है परिवार नियोजन को अपनाकर हम जनसंख्या में नियंत्रण कर सकते हैं। दूसरी स्थिति है दो बच्चे हैं तो दोनों बच्चों के बीच में गैप जो है उस अंतर को बढ़ाकर भी हम बहुत हद तक जनसंख्या में नियंत्रण कर सकते हैं। और इसका दूसरा फायदा ये होगा कि दो बच्चों के बीच में गैप को अपनाएँगे तो जनसंख्या तो नियंत्रित, जनसंख्या वृद्धि को हम बहुत हद तक नियंत्रित तो कर ही लेंगे और साथ ही साथ वहाँ उस समाज में महिलाओं की स्थिति में भी बहुत हद तक सुधार हो सकता है। भाई एक महिला ही तो है जो अपने बच्चों का पालन पोषण करती है, तो उसके स्वास्थ्य का अच्छा होना तो सबसे अनिवार्य है। जब वो स्वस्थ होगी, खुशहाल होगी, तभी अपने परिवार को एक अच्छा खुशनुमा माहौल जो है वो दे सकती है, एक अच्छी परवरिश दे सकती है। तीसरा जो है, हम महिलाओं के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। महिला स्वस्थ होगी तो एक स्वस्थ महिला ही एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दे, देगी। अगर महिले, महिला के स्वास्थ्य पर हम ध्यान नहीं देते हैं तो जो जन्म लेने वाला बच्चा है, हो सकता है वो अस्वस्थ हो या एक विकृत स्थिति में पैदा हो। तो ऐसी जनसंख्या तो किसी राष्ट्र के लिए फिर और विकास में एक बाधा उत्पन्न कर सकती है। तो महिलाओं का स्वस्थ होना जो है वो बहुत आवश्यक है और हम जनसंख्या नियंत्रण के लिए महिलाओं के स्वास्थ्य पर भी हमें विशेष ध्यान देना चाहिए। तीसरा है शिक्षा का प्रचार प्रसार। शिक्षा ही एक ऐसा माध्यम है, एक शिक्षित समाज ही इन आ, हम कह सकते हैं कि इन आवश्यकताओं को समझ सकता है कि हमें अपने फैमिली की प्लानिंग करना कितना आवश्यक है, हमें अपने बच्चों को एक उचित परवरिश, उचित जीवन स्तर देना कितना आवश्यक है, जिससे हम एक सभ्य और विकसित समाज का निर्माण कर पाएँ। तो सबसे पहली बात तो है कि हम शिक्षा का बहुत अधिक जो है वो प्रचार प्रसार करें और ये कोशिश करें कि हमारे समाज, हमारे राष्ट्र का प्रत्येक व्यक्ति जो है वो शिक्षित हो और शिक्षा के महत्व को समझे। इसके बाद है लोगों में जागरूकता लाना। लोगों में जागरूकता लाना होगा कि जनसंख्या को नियंत्रित करना कितना आवश्यक है। तो इसमें लोगों को, लोगों में अवेयरनेस लाना जो है वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है जनसंख्या नियंत्रण के लिए। हमने भी बात की थी, देखा कि भाई सबसे फर्स्ट नंबर पर है, पहले नंबर पर चाइना है जनसंख्या वृद्धि के मामले में, जनसंख्या के मामले में, और दूसरे नंबर पर हमारा भारत। तो चाइना में भी हमने देखा था कि उसने अपनी जनसंख्या वृद्धि को बहुत हद तक कंट्रोल कर लिया और अभी उसका परिणाम ये देखने को मिला कि भाई वहाँ पर वृद्धों का जो प्रतिशत है वो बहुत अधिक हो गया।
तो अब उसने अपनी नीति को फिर बदल लिया है और बहुत से ऐसे प्रोत्साहन दे रही है जो सरकार है वहाँ के रहने वाले लोगों को कि तीन बच्चे पैदा कीजिए और उसमें करों में छूट या आ, सरकारी नौकरी में छूट, इस तरह के बहुत सारे आ, जो उपाय हैं वहाँ पर शासन के द्वारा किए जा रहे हैं। तो ये लोगों को जागरूक करने का जो तरीका है वो एक जनसंख्या को नियंत्रित करने में बहुत अहम भूमिका जो है निभा सकता है। हाँ, फिर देखते हैं शासन द्वारा छोटे परिवार के लिए अलग-अलग प्रोत्साहन दिए जा सकते हैं, जैसे रोजगार में शासकीय नौकरियां जो होती हैं वहाँ उसमें किसी भी प्रकार से छूट देकर और करों में छूट, ये जो है बहुत से ऐसे प्रोत्साहन दिए जा सकते हैं शासन के द्वारा। तो इन तरीकों को अपनाकर हम जनसंख्या में बहुत हद तक नियंत्रण कर सकते हैं। और मैं तो कहना चाहूँगी सबसे आवश्यक ये बात है कि शिक्षा, शिक्षा हमारे समाज में एक अहम भूमिका निभा सकता है। और दूसरी चीज़, हम सभी को जागरूक होना होगा शिक्षा के मामले में, चाहे महिलाओं के स्वास्थ्य पर, महिलाओं की स्थिति पर। और इन सभी के माध्यम से हम अपने देश, राष्ट्र, समाज, इसकी जनसंख्या को बहुत हद तक नियंत्रित कर सकते हैं। और इस ये जो भूमिका है वो हमारे राष्ट्र के विकास के लिए एक अहम भूमिका जो है वो साबित हो सकती है। बच्चों, यहाँ पर आपको अलग-अलग तरह के लोग जो हैं वो दिखाई दे रहे होंगे। कोई बच्चे हैं, कोई वृद्ध हैं, कोई युवा वर्ग है, कुछ महिलाएं हैं, कुछ पुरुष, कुछ अलग-अलग धर्म को मानने वाले लोग दिखाई दे रहे हैं। तो ये सब एक समूह में जो अलग-अलग तरह के लोग आपको नज़र आ रहे हैं, इसे हम कहते हैं जनसंख्या का संगठन या जनसंख्या की विशेषताएं। इस जनसंख्या, जनसंख्या संगठन के अंतर्गत हम जनसंख्या की अलग-अलग विशेषताएं, जैसे लिंग संरचना, जनसंख्या की लिंग संरचना महिलाओं और पुरुष के संबंध में, आयु संरचना, आयु लिंग पिरामिड की हम बात करते हैं, फिर ग्रामीण नगरीय संगठन, साक्षरता और जनसंख्या की जो व्यावसायिक संरचना है। और ये सभी विशेषताएं जो हैं वो आपको इस जनसंख्या या हम कहें कि कुछ व्यक्तियों का ये समूह जो आपको नज़र आ रहा है, वहाँ पर ये सारी विशेषताएं जो है वो आपको नज़र आ रही होंगी। तो आइए आज हम बात करते हैं जनसंख्या के संगठन के अंतर्गत लिंग संरचना या लिंगानुपात के संबंध में।
लिंग संरचना की जब हम बात करते हैं तो जब हम किसी देश की जनसंख्या के संबंध में बात कर रहे हैं, मान लो किसी देश की जनसंख्या जो है वो हम एक हज़ार है, या मैं कहूँ कि किसी स्थान की जो जनसंख्या है वो एक हज़ार है, तो उस एक हज़ार जनसंख्या में कुछ महिलाएँ होंगी और कुछ पुरुष होंगे। या हम अपने विश्व की जनसंख्या की बात कर रहे हैं कि वो लगभग आठ अरब के आसपास है, तो उस आठ अरब जनसंख्या में भी कुछ महिलाएँ होंगी और कुछ पुरुष। मतलब एक समाज में ये दोनों ही वर्ग जो है वो निवास करता है, पुरुष और महिला। और किसी भी राष्ट्र के विकास में लिंगानुपात का जो अध्ययन है या लिंगानुपात की जो जानकारी है, ये एक बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है, क्योंकि इस बात से हमें ये पता चलता है कि वो विकास कितना सभ्य, शिक्षित और विकसित समाज है या राष्ट्र है। क्योंकि जब हम देखते हैं कि उस समाज में महिलाओं की संख्या कितनी है, पहले तो हम बात कर लेते हैं कि हम लिंगानुपात को ज्ञात कैसे करते हैं कि वहाँ महिलाओं की संख्या कितनी है। तो ये अलग-अलग विश्व के जो देश हैं वहाँ पर इस लिंगानुपात को निकालने की अलग-अलग विधियाँ जो हैं वो प्रयोग की जाती हैं। हाँ, जैसे कि प्रति हजार महिलाओं पर पुरुषों की संख्या, मतलब महिलाओं की संख्या को हम भाग दे देते हैं पुरुषों की संख्या से और हजार से गुणा कर दिए, तो वहाँ पर प्रति हजार महिलाओं पर पुरुषों की संख्या जो है वो निकल कर आ जाती है। हमने इसको हजार में गुणा कर दिया तो हमारे जो आंकड़े हैं वो हजार में निकल आएँगे, और जब हम इसे कई स्थानों पर प्रति सौ में निकाला जाता है तो जब हम इसे सौ में निकाल सौ से इसे हम गुणा कर देंगे तो प्रति सौ पुरुषों या महिलाओं पर स्त्रियों की या पुरुषों की संख्या जो है वो निकल कर आ जाएगी। हम अपने भारत में लिंगानुपात निकालने के लिए प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या से इसे ज्ञात करते हैं। मतलब कुल आ, महिलाओं की संख्या बटे कुल पुरुषों की संख्या आ, उसको मल्टीप्लाई कर देंगे थाउजेंड से, तो प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या। भाई हमें पता है हमारा भारत का जो ये सभ्य समाज है एक पुरुष प्रधान समाज है, और इस पुरुष प्रधान समाज होने के नाते ही हम महिलाओं की संख्या जो है उसको प्रति हजार पुरुषों पर ज्ञात करते हैं।
अब इससे हमें ये पता चलता है कि महिलाओं की संख्या वहाँ कितनी है, कितनी कम है, कितनी ज़्यादा है, और उस पर डिपेंड करता है कि उस समाज या राष्ट्र में महिलाओं की स्थिति कैसी है, कितनी दयनीय है और कितनी अच्छी स्थिति में वहाँ महिलाएँ जो है वो निवास कर रही हैं। क्योंकि महिलाओं की जो भूमिका है वो किसी समाज के विकास में एक अपना महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। हमें पता है कि एक महिला जो है वो एक परिवार, समाज के साथ-साथ राष्ट्र के विकास में योगदान देती है, क्योंकि वो किसी एक बच्चे के हाँ, जन्म से लेकर उसकी परवरिश तक हाँ, उसकी जो है वो पूरी भूमिका रहती है और वो जिस टाइप की परवरिश, परवरिश देगी, जैसी शिक्षा उसे देगी, जैसे संस्कार डालेगी, वैसा ही एक हम कह सकते हैं कि सभ्य समाज का या सभ्य राष्ट्र का एक नागरिक जो है वो तैयार होता है। तो कितनी अहम भूमिका है एक समाज और राष्ट्र के निर्माण में किसी महिला की। तो आइए हम बात करते हैं कि विश्व के अलग-अलग देशों में महिलाओं की अलग-अलग स्थिति हमें देखने को मिलती है। अभी तो हमने ये लिंगानुपात ज्ञात करने का तरीका देखा कि कहीं पर पुरुषों पर महिलाओं की संख्या ज्ञात की जाती है और कहीं पर महिलाओं पर पुरुषों की संख्या जो है वो ज्ञात की जाती है। अगर हम महाद्वीपीय स्तर पर बात करें तो देखते हैं कि सर्वाधिक लिंगानुपात हमें यूरोप महाद्वीप में मिलता है और सबसे कम लिंगानुपात जो है वो हमारे ही महाद्वीप एशिया में मिलता है। तो लिंगानुपात कम या अधिक होने का कारण, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लिंगानुपात के अधिक होने का कारण क्या है। तो इसमें हम देखते हैं कि यूरोप महाद्वीप में जो लिंगानुपात अधिक मिल रहा है तो उसमें सर्वप्रमुख कारण है कि या किसी भी स्थान में जहाँ पर लिंगानुपात अधिक है वहाँ एक तो पुरुषों में प्रवास की प्रवृत्ति देखने को मिलती है, पुरुष जो है वो अधिकतर प्रवास कर जाते हैं और महिलाएँ रह जाती हैं, तो वहाँ पर महिलाओं की संख्या जो है वो अधिक देखने को मिलेगी। और साथ ही जहाँ पर महिलाओं की सामाजिक आर्थिक स्थिति अच्छी होती है उन क्षेत्रों में भी हमें लिंगानुपात अधिक देखने को मिलता है। इसके बाद हम देखते हैं कि जहाँ पर लिंगानुपात कम मिल रहा है, जैसे एशिया महाद्वीप की हमने बात की, तो वहाँ पर लिंगानुपात कम होने का कारण क्या है? तो सबसे पहले तो चूँकि अभी इसमें बहुत कमी आई है, लेकिन हम अक्सर सुनते हैं कन्या भ्रूण हत्या, मतलब गर्भ में ही ये पता लगा लिया जाता है कि गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो आ, बालक है या बालिका है, मेल है या फीमेल है। और यदि ये पता चल गया कि वो एक बालिका है, फीमेल है, तो उसे गर्भ में ही मार दिया जाता है। तो ये ट्रेंड जो है वो इस महाद्वीप में, इस महाद्वीप के देशों में बहुत अधिक देखने को मिलता है। चूँकि हमने बात की इसका प्रमुख कारण एक पुरुष प्रधान समाज का होना, जहाँ पर महिलाओं को, महिलाओं की स्थिति उतनी अच्छी नहीं है, तो इस कारण यहाँ पर लिंगानुपात कम मिलता है। दूसरा है लड़कियों के साथ भेदभाव। मतलब हम देखते हैं कि अधिकतर ये महसूस भी किया जाता है और देखने में भी आता है कि जहाँ पर जिस परिवार में दो बच्चे हैं, मेल है और फीमेल है, तो वहाँ पर जो बालक होता है उसकी शिक्षा पर तो बहुत अधिक, बहुत अच्छे से ध्यान दिया जाता है, लेकिन वहाँ पर लड़की की शिक्षा पर, बालिका शिक्षा पर बहुत कम ध्यान दिया जाता है या अवॉइड किया जाता है, यह कहकर कि भाई इसकी शिक्षा दीक्षा में इतना खर्च करने का क्या मतलब है, इसे तो आफ्टर ऑल किसी दूसरे के घर या पराए घर ही जाना है शादी के बाद। तो ये आ, हम चाह कर भी अभी अपने समाज में लोगों की मानसिकता को पूर्ण रूप से नहीं बदल पाए हैं। अभी भी हमें समाज में ये मानसिकता बहुत हद तक उपस्थित जो है वो देखने को मिलती है, इसका प्रतिशत बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण यहाँ लिंगानुपात कम मिलता है। इसके साथ ही हम देखते हैं अक्सर आए दिन आप न्यूज़ चैनल में ये देखते होंगे या न्यूज़पेपर में ये पढ़ते होंगे समाचार कि महिलाओं के प्रति घरेलू हिंसा, महिलाएँ जो हैं वो घरेलू हिंसा की बहुत अधिक शिकार होती हैं इस समाज में, और इसी कारण से ये एक प्रमुख कारण है यहाँ लिंगानुपात कम मिलने का। साथ ही साथ महिलाओं की जो निम्न सामाजिक आर्थिक स्थिति है, समाज में तो उनकी स्थिति बहुत अच्छी है ही नहीं, और साथ ही आ, आप अक्सर अपने परिवार में ये सुनते होंगे कि आ, परिवार के जो महत्वपूर्ण, चाहे वो सामाजिक निर्णय हो या हम आर्थिक निर्णय की बात करें, तो वहाँ पर पुरुष ही एक अहम रोल जो है वो अदा करता है। या मैं ये कहूँ कि ये माना जाता है कि पुरुष का ही जो डिसीज़न है उस परिवार के जो मुखिया के रूप में, तो वही जो है वो फाइनल होगा। मतलब वहाँ पर महिलाओं से सजेशन लेने या सुझाव लेने तक की बात जो है वो नहीं की जाती कि इस मैटर पे, इस मामले में हम क्या कर सकते हैं या क्या करना चाहिए। तो हमारे परिवार में ही इतनी निम्न स्थिति है महिलाओं की, फिर हम समाज और राष्ट्र की तो बात कर ही नहीं सकते। तो ये जो है प्रमुख कारण है यहाँ लिंगानुपात कम होने के।
अब हम ये देख लेते हैं कि यूरोप में जो अधिक लिंगानुपात मिलता है, इसका तो प्रमुख कारण है कि प्रवास तो है ही, और साथ ही साथ हम देखते हैं कि यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्रों में जो कृषि कार्य किए जाते हैं, ये ग्रामीण क्षेत्रों में जितने भी कृषि कार्य हैं वो पुरुष प्रधान तो है ही और मशीनीकृत हो चुके हैं बहुत से जो कृषि कार्य हैं, तो उसमें भी पुरुष जो है वो एक अहम रोल अदा करते हैं, तो ये ग्रामीण क्षेत्र में रह जाते हैं और महिलाओं की स्थिति जो है यहाँ पर बहुत बहुत बेहतर स्थिति में है। सामाजिक स्थिति तो बेहतर है ही, आर्थिक स्थिति भी बहुत बेहतर है। तो इस कारण से हम देखते हैं कि ये नगरों की तरफ जो है बहुत अधिक प्रवास कर जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर रोजगार के उन्हें बहुत अधिक अवसर जो है वो देखने को मिलते हैं। तो एक प्रमुख कारण है यहाँ पर लिंगानुपात के अधिक मिलने का या लिंगानुपात की एक अच्छी स्थिति होने का। इसके बाद हम देखते हैं जब हम विश्व जनसंख्या में बात करते हैं तो विश्व जनसंख्या में औसत लिंगानुपात जो है वो आपका नौ सौ चौरासी, मतलब प्रति हजार पुरुषों पर 984, नौ सौ चौरासी महिलाएँ जो हैं वो निवास करती हैं। और हम भारत में देखें तो हमारे भारत का जो लिंग अनुपात है वो 940 है, मतलब प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या 940 है। अब आप ये मानकर चलिए कि 1000 पुरुषों में 940 को तो विवाह के लिए महिलाएँ मिल जाएँगी, लेकिन बचे हुए जो 60 पुरुष हैं, 60 पुरुष हैं, वो कुंवारे ही रह जाएँगे। तो ये अभी भी <laughs> आ, मतलब एक अच्छा मौका है, हम कह सकते हैं कि अभी भी स्थिति जो है बिगड़ी नहीं है और हम इस बात के लिए अवेयर हो जाएँ कि हमें इस कन्या भ्रूण हत्या को रोकना है, महिलाओं की स्थिति में उनके शिक्षा पर, उनकी सामाजिक स्थिति पे और साथ ही साथ आर्थिक स्थिति में हम अभी भी उनकी बेहतर स्थिति जो है वो समाज में बना सकते हैं। अब आइए हम देखते हैं कि यूरोप आ, मतलब यूरोप ही नहीं पूरे विश्व में आ, देश के संदर्भ में हम बात करें कि सबसे अधिक कहाँ पर लिंगानुपात किस देश में मिलता है, तो ये यूरोप महाद्वीप का ही एक देश है लातविया। यहाँ पर ग्यारह सौ सत्तासी महिलाएँ जो हैं, मतलब 1000 पुरुष हैं और उन 1000 पुरुषों पर ग्यारह सौ सत्तासी, one one eight seven, eight seven जो है महिलाएँ मिलती हैं। और सबसे कम लिंगानुपात जो है वो यूएई या संयुक्त अरब अमीरात में देखने को मिलता है, जो 468 ओनली चार सौ अड़सठ जो है महिलाओं की संख्या यहाँ पर मिलती है।
हम आ, मैंने भी जो बात की देशों की, तो आपका आ, एक हम कार्य कह सकते हैं कि आप अपने सामने एटलस को रखें या एक विश्व का मान मानचित्र रखें और उसमें जो हमने देखा कि भाई संयुक्त अरब अमीरात या लातविया, भारत, या आगे हम जो बात करेंगे चीन, अरब, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, तो इन सभी देशों को आप अपने मानचित्र में ढूंढेंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ ने एक इसमें उसके अनुसार, संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार जो पूरे विश्व है उसमें एक सौ उनतालीस, वन थर्टी नाइन ऐसे देश हैं जहां पर महिलाओं की एक बेहतर स्थिति है और 72 कंट्रीज, बहत्तर देश ऐसे हैं जहां पर महिलाओं की जो स्थिति है वो बहुत अच्छी नहीं है। अब हम रूस के साथ ही साथ देखें, रूस एक ऐसा देश है और उसके साथ पश्चिमी यूरोपीय देश जैसे कनाडा की हम बात कर लें, संयुक्त राज्य अमेरिका की बात कर लें और जितने भी पश्चिमी यूरोपीय देश हैं वहाँ पर बात कर लें, तो वहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत ये जो देश हैं वहाँ पर लिंगानुपात बहुत अच्छा मिलता है, महिलाओं की स्थिति अच्छी है क्योंकि सामाजिक आर्थिक स्थिति तो है ही, उनके पोषण पर भी, उनके स्वास्थ्य पर बहुत अच्छी तरह ध्यान दिया जाता है। और वहाँ पर हम नगरों में भी देखेंगे कि लिंगानुपात हमें बहुत अधिक मिलता है। और यदि हम एशिया महाद्वीप में बात करें तो हम देखते हैं एशिया में आपका चीन है, हमारा भारत, सऊदी अरब, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ये ऐसे देश हैं जहाँ पर महिलाओं की स्थिति जो है वो बहुत अच्छी नहीं है, बहुत बेहतर नहीं है। यहाँ पर हमने जो भी बात की थी, बहुत सारी समस्याएं कि महिलाओं के साथ भेदभाव, घरेलू हिंसा, उनकी शिक्षा और स्वास्थ्य पर अच्छी तरह ध्यान नहीं दिया जाना, उनकी आर्थिक और सामाजिक स्थिति का अच्छा ना होना, ये सब ऐसे कारण हैं जो यहाँ पर लिंगानुपात होने के लिए जिम्मेदार हैं। तो ये हो गई बात लिंगानुपात की। अब जनसंख्या संगठन के अंतर्गत हम लिंगानुपात के बाद देखते हैं आयु संरचना। अभी जिस पिक्चर की हमने बात की थी, जो व्यक्तियों के समूह खड़े हुए थे, तो आ, इस इस समूह में आप आपने देखा था कि कुछ बच्चे नज़र आ रहे हैं और कुछ युवा वर्ग और कुछ वृद्ध। तो इसी जनसंख्या की दूसरी विशेषता हम बात करेंगे आयु संरचना पर।
आयु संरचना का अध्ययन जनसंख्या के अंतर्गत किसी भी राष्ट्र के विकास के लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि जब हम बात करते हैं कि किसी देश में या किसी समाज में युवा वर्ग की संख्या ज़्यादा है या बाल आयु वर्ग की संख्या जो है वो ज़्यादा है या वृद्ध की संख्या ज़्यादा है, तो हम क्या देखेंगे, युवा वर्ग जो है वो एक कार्यशील या हम कहें कि ये एक ऐसा युवा वर्ग जो है वो एक ऐसा समूह होता है जिस पर जो बाल आयु वर्ग है और जो वृद्ध हैं, जो छोटे बच्चे हैं और जो बुजुर्ग होते हैं, वो दोनों ही इस युवा वर्ग पर आश्रित होते हैं। नीचे की जो दोनों ही आयु वर्ग की जनसंख्या है वो आश्रित जनसंख्या है और वो किस पर आश्रित है, तो इस युवा वर्ग पर। तो इसलिए किसी भी देश में अगर इस युवा वर्ग की संख्या या इस आयु वर्ग के लोगों की संख्या अधिक होती है तो इसका मतलब ये है कि वो ये जो समूह है या इस युवा वर्ग के जो लोग हैं वो वहाँ पर अधिक से अधिक शिक्षा का प्रचार प्रसार तो करेंगे ही, शिक्षा का महत्व तो बताएंगे ही, साथ ही साथ वो वहाँ पर जितनी भी टेक्नोलॉजी है उस टेक्नोलॉजी को एडॉप्ट करने में इनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका होगी। तो ये राष्ट्र के विकास में अपना एक महत्वपूर्ण योगदान देते हैं और डिपेंड करता है कि उस राष्ट्र में, उस देश में किस आयु वर्ग के लोगों की संख्या अधिक है। तो हम देखते हैं यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा कि आयु संरचना को हम।